Hello friends, welcome to your YouTube channel Fintech. अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन हिट करना ना भूलें ताकि आपसे कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। अगर आप नया डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप एक नया डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं। आज हम अपने इस वीडियो में बात करेंगे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के बारे में। ग्रोथ इज़ लाइफ, देखेंगे इस कंपनी में क्या ग्रोथ है, इनके प्लान और विजन्स क्या हैं और ये किस तरीके से अपने शेयर होल्डर्स को बेनिफिट करने वाली है। तो वीडियो के अंत तक बने रहें। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड एक फॉर्चून 500 की कंपनी है और मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये हमारे देश की नंबर एक कंपनी है। रिलायंस और टीसीएस हमारे देश का प्राइड है। तो इस वीडियो में हम फंडामेंटल और टेक्निकल दोनों एनालिसिस करेंगे इस कंपनी की। अगर हम इस कंपनी का मार्केट कैप्चर देखें तो सोलह लाख तेरह हज़ार करोड़ रुपए है। इस शेयर का करंट प्राइस दो हज़ार चार सौ छब्बीस रुपये है, जो कि अभी रिसेंटली चल रहा है और हाई इन्होंने अभी अभी दो हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का बनाया है। अगर लो यहाँ पे देखा जाए तो एक हज़ार आठ सौ तीस रुपये है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि अभी पिछले साल जो कोरोना क्रैश आया हुआ था मार्च 2020 में, उसमें इन्होंने अपना एक फ्रेश लो भी बनाया था जो एक हज़ार आठ रुपये था और एक बहुत ही अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी for the retail investors to be invested in this company. अगर इसके हम डिविडेंड यील्ड की बात करें तो ये पॉइंट टू नाइन परसेंट है, ना के बराबर है। आर ओ सी और आर ओ ई की बात करें तो लगभग आठ परसेंट है, जो कि बहुत ही अच्छा तो नहीं है। उसका रीज़न ये है कि चूँकि ये कंपनी बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है, बहुत सारे बिजनेसेस हैं इसमें और बहुत सारे बिजनेस ऐसे हैं जिनकी वैल्यू अनलॉकिंग अभी बाकी है। For example Jio Mart, Jio Mart का एक ऐप इन्होंने लॉन्च किया हुआ है, बीटा वर्जन है आई थिंक, जो कि कुछ चुनिंदा सिटीज़ में ही है। मुंबई और जयपुर में तो मैंने देखे थे कि इनके सर्विसेज अवेलेबल हैं, बाकी आ, कुछ और दो चार सिटीज़ में हैं। जियो मार्ट हो गया आपका, जियो टेलीकॉम सर्विसेज हो गए, उसमें भी इनकी वैल्यू अनलॉकिंग बाकी है। तो ऐसे बहुत सारे बिजनेसेस हैं इनके, जहां जब ये स्प्लिट करेंगे या उनके I P Os लाएंगे तो एक बहुत ही अच्छी वैल्यू अनलॉकिंग होगी और वो सारी चीज़ें आपको रिफ्लेक्ट करेंगी। फेस वैल्यू देखा जाए तो दस है, उम्मीद है कि ये कभी एक बोनस अनाउंस कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे कंपनी के पीयर कंपैरिजन की बात करें, अगर यहाँ जो कंपनी का पीयर कंपैरिजन दिया हुआ है वो ऑयल सेक्टर की ही कंपनी से दिया हुआ है और मुझे नहीं लगता है कि ये रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को कहीं ना कहीं कंपैरिजन जस्टिफाई करता है, क्योंकि नो डाउट रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का जो मेन बिजनेस है वो ऑयल और पेट्रोकेमिकल से है, बट इसके और भी बहुत सारे बिजनेसेस हैं। फॉर एग्जांपल के लिए जियो टेलीकॉम का बिजनेस देखा जाए तो वहाँ पे इनका सीधा टक्कर एयरटेल के साथ होती है। इनके जो एक और बिजनेस हैं जियो मार्ट के, उनको अगर देखा जाए तो वो हालाँकि अभी उतने उन, उनका मार्केट कैप्चर उतना ज़्यादा नहीं है, but in future I am pretty sure कि ये अमेज़ॉन को भी बहुत ही अच्छा टक्कर देंगे। अभी रिसेंटली इन्होंने फ्यूचर रिटेल को एक, के साथ उन्होंने डील की हुई थी रिलायंस ने, जो कि उनके जियो मार्ट के बिजनेस को बहुत ही अच्छा बूस्ट करने वाला था। अनफॉर्चुनेटली वो डील जो है तो अभी कोर्ट केस में चक्कर खा रहा है अमेज़ॉन की वजह से। अमेज़ॉन चाहता नहीं है कि वो डीटे वो वो डील हो, क्योंकि उससे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है और कहीं ना कहीं वो एक बड़ा कॉम्पिटिटर उभर के आएगा अमेज़ॉन के लिए। तो जो भी इसमें कंपैरिजन दिया गया है अगर उसी को देखा जाए तो अगर हम देखें इसका मार्केट कैप्चर तो इसमें इसके बहुत सारे बिजनेसेस हैं जो कि सोलह लाख तेर तेरह हज़ार का इनका मार्केट कैप्चर इन करोड़ रुपीस दिखा रहा है। बाकी ये ऑयल सेक्टर है जो इनका प्योर बिजनेस ऑयल सेक्टर में ही है, तो उसका कंपैरिजन अगर देखें तो उसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज़ कहीं आगे है। नेट प्रॉफिट भी बहुत ही अच्छा है कंपनी का, सेल्स भी काफ़ी अच्छा है इनके पीयर्स से। किसी भी कंपनी का बिजनेस अच्छा कर रहा है या नहीं, उसमें कितनी ग्रोथ है, ये हमें उनके सेल्स से पता चलती है। अगर आप उनके सेल्स देखें तो ईयर ऑन ईयर उनके सेल्स बढ़ते गए हैं। यहाँ बीच में एक थोड़ी सी गिरावट थी और उसके बाद फिर से इन्होंने एक अच्छा अपना सेल्स में ग्रोथ दिखाया है। इसके अलावा अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो नेट प्रॉफिट आपको मार्च 2010 से ये लगभग फ्लैट सा आपको दिखेगा, जो कि 2015 तक का है। 2015 तक में आपको इनके प्रॉफिट लगभग फ्लैट से दिखे हैं, ज़्यादा ग्रोथ दिखी नहीं। लेकिन 2016, 17, 18, 19 और 21 में अभी तक अगर आप देखेंगे तो इनके प्रॉफिट में बहुत ही अच्छा जंप आया है। मैं तो कहूँगा कि इनफैक्ट पिछले चार पाँच सालों में इन्होंने अपना प्रॉफिट डबल करके दिया है। और ये इन चार पाँच सालों में ही इनके बहुत सारे ऐसे डील्स हुए हैं, बहुत सारे इनके ऐसे प्लान्स आए हैं, बहुत सारे इन्होंने नए एरियाज़ में अपना बिजनेस को एक्सपेंड किया है। फॉर एग्जांपल जैसे आपका जियो का रिटेल बिजनेस है, जियो के मार्ट हैं, तो ये सारे रीज़न हैं जो इन्होंने इनकी प्रॉफिट में बहुत ही अच्छा जंप दिया है।
स्टॉक प्राइस के अगर सी ए जी आर की बात करें तो पिछले 10 साल में 19 परसेंट है, 5 साल में 36 परसेंट, तीन साल में 25 परसेंट। तो ये आप जैसे आप देख सकते हैं कि स्टॉक ने बहुत ही अच्छा रिटर्न बना के अपने शेयर होल्डर्स को दिया है। पिछले एक साल में पाँच परसेंट है, ज़्यादा ग्रोथ इन्होंने दी नहीं है अपने शेयर प्राइस में। उसका रीज़न ही ये है कि ये कोरोना क्रैश के बाद इन्होंने एक बहुत ही ज़्यादा रनअप दे दिया था और उसके बाद से ये फ़िलहाल लगभग एक साल तक कंसोलिडेशन फेज़ में रहा है, अप्स एंड डाउन्स इक्कीस सौ से उन्नीस सौ के बीच में। और किसी भी शेयर प्राइस को बाई करने का एक बहुत ही अच्छा मौका होता है, उसको उसके कंसोलिडेशन के फेज़ में लिया जाए। अगर कंपनी का फंडामेंटल अच्छा है, कंपनी के टेक्निकल्स अच्छे हैं, तो वो कंपनी कंसोलिडेशन के बाद एक अच्छा ब्रेकआउट देती है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात की जाए तो वो कुछ खास रहे नहीं है पिछले कुछ सालों में। पिछले साल का आठ परसेंट ही रहा है। जैसा कि मैंने बताया कि अभी इसमें बहुत सारी वैल्यू अनलॉकिंग बाकी है। जियो के हमारे जियो टेलीकॉम का आईपीओ आने की न्यूज़ है, रिलायंस रिटेल वेंचर के आईपीओ आने की न्यूज़ है, और अगर इनके आईपीओ आते हैं, अगर ये अपने बिजनेसेस को स्प्लिट करते हैं तो इससे बहुत ही ज़्यादा वैल्यू अनलॉकिंग होगी और शेयर होल्डर्स को बहुत फ़ायदा होगा। तो जो लोग अभी भी इन्वेस्टेड हैं, मेरे हिसाब से उन लोगों को अभी इन्वेस्टेड बने रहना चाहिए और कंपनी के फ्यूचर ग्रोथ का पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए। कंपनी के अगर रिजर्व्स की बात की जाए तो 2010 में इनका एक लाख अड़तीस हज़ार करोड़ रुपए था। 2011 में इनके रिजर्व्स बढ़े एक लाख इक्यावन हज़ार, दो हज़ार बारह में एक लाख छाछठ हज़ार, दो हज़ार तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, और आप देखेंगे कि इनके रिजर्व्स में हमेशा एक जंप देखने को मिला है, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है इस कंपनी के लिए। बोरोइंग्स की बात की जाए तो बोरोइंग्स में भी एक हल्का सा इजाफा देखने को मिला है, थोड़ा बहुत बढ़े हैं इनके बोरोइंग्स भी। इसमें ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है क्योंकि कंपनी जब भी अपना कुछ एक्सपेंशन करती है तो उसमें उनके बोरोइंग्स ही बढ़ते हैं और इनके पास रिजर्व सरप्लस इतना ज़्यादा है कि ये अपने बोरोइंग्स को कभी भी ख़त्म कर सकते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब हम डिस्कस करते हैं इनके चार्ट पैटर्न के बारे में। बहुत ही शानदार इसका चार्ट पैटर्न है और ये हमेशा से ही अपने शेयर होल्डर्स को अच्छा रिटर्न देता आया है। जिन लोगों ने भी एस I Ps इसमें एस I Ps के वेज में अगर इन्वेस्टमेंट किया है, बाई ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी फॉलो की है, तो वो हमेशा एक निचले लेवल पे इस शेयर को एक्यूमुलेट किया है और उन और उन सब लोगों ने एक अच्छे रिटर्न बनाए हैं। अगर कोरोना क्रैश की बात की जाए तो ये वो एक टाइम था जब 1008 का इन्होंने 20 मार्च 2020 को अपना एक लो बनाया था और उसके बाद इनकी जो डील्स हुई हैं, फेसबुक के साथ की डील की न्यूज़ आई, इनके डील्स गूगल के साथ आए, इनके डील्स अरामको जो कि सऊदी अरेबिया की स्टेट ओन्ड कंपनी है, अरामको की डील्स आई। अरामको की डील्स में ये कहा गया था कि रिलायंस अपने ओ टू सी बिज़नेस को स्प्लिट करे, ऑयल और पेट्रोकेमिकल के जो बिज़नेस हैं उनको स्प्लिट करे और उसके बाद वो इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करेंगे। ये सारी न्यूज़ इतनी पंप अप हुई और ये शेयर प्राइस बहुत ही ज़्यादा उछला, एक बहुत ही अच्छा रन अप दिखाया प्राइस ने, लगभग एक साल में ही लोगों के पैसे को ढाई गुना कर दिया। उसके बाद से ये कंसोलिडेशन का फेज़ आया है और इसमें शेयर प्राइस कंसोलिडेट करता रहा लगभग एक साल तक और अभी एक और ब्रेकआउट इसने दिया है। तो क्या इस ऑल टाइम हाई पर इस शेयर में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? मैं तो बिल्कुल इसमें इस ऑल टाइम हाई पर Invest करने की राय नहीं दूंगा। अगर आप करना भी चाहते हैं तो हमेशा बाई ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी अपनाइए, एस I Ps वे में इसमें इन्वेस्टमेंट करना शुरू कीजिए। अगर आप चाहते हैं इसमें Invest करना तो मुझे लगता है कि ये 2200 के आसपास एक अच्छा सपोर्ट यहाँ पे बनेगा और उसके बाद अगर और गिरावट होती है तो फिर 2100 और 2050, 2150 और 2050 के आसपास इसमें एक अच्छा सपोर्ट है जो कि एक बाइंग अटेम्प्ट हो सकता है। अगर आप इसके 10 शेयर लेने की कैपेबिलिटी रखते हैं तो अगर शेयर प्राइस में कभी एक गिरावट आए लगभग 10% के करीब, अगर 2200 के आसपास कभी शेयर आता है तो आप अगर 10 शेयर खरीदने की आपकी कैपेबिलिटी है तो आप उसमें से 2 या 3 शेयर खरीदें, उसके बाद होल्ड एंड कंटिन्यू करें। अगर और गिरावट होती है तो और 2-3 शेयर उसमें आप खरीदें। इस तरीके से एक अच्छे इन्वेस्टमेंट की एक स्ट्रेटजी अपनाई जा सकती है। ऑल टाइम हाई पे एक लमसम अमाउंट Invest करने की आइडिया मेरे हिसाब से एक अच्छा आइडिया नहीं होना चाहिए। तो इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। Thank you.